शाहबाद इलाके में चो दिल्ली राज्य में आता है और हर रोज एक मेना पंद्रा दिन के आड में कोई मुस्लिम लड़का उड़ता है और एक लड़की को खुले आम जहां पर चाकू मार के निकल जाता है और आज वो फरार है आज ये वीडियो जब हम टीवी पे देख रहे हैं मीडिया में देख रहे हैं खुले आम सीसी टीवी कैमरे में फुटेज में वो आ रहा है कितनी बेर एमी से वो लड़की को उसने मारा है साहिल लड़के में मुझे बताईए इसके बाद भी हम लोगों को न्याएं के लिए भीक मांगनी पड़ेगी हम लोगों को अब ये होने के बाद कैंडल मार्च निकलेगा कहीं पर प्रोटेस करेंगे रोड पे निकलेंगे कैंडल जलाएंगे बस इतना ही हमारे देश में रहे गया है लड़िकियां इतनी ही सेफ हमारे देश में रहे गयी है नियाये विवस्ता हम Member of Parliament रहने के बाद भी हम लोगों को जब वीडियो देखते हैं टी वी पर देखते हैं कि इतने चाकू मारने के बाद भी हम लोगों को को ट में जाना है और कोट में उनके परिवार को या हम जैस कि हम लोग मेंबर होने के बाद भी कुछ हमारे आत में नहीं रहता है तो मैं इतनी विनंति करूंगी नियाय विवस्ता को कि जब खुले हैं जब आपके सामने इतना बड़ा प्रसारण है कि इतनी बुरी तरीके से वो लड़की को मारा गया है तो उसको इमीजर्ट सजा होनी कि और फासी पर चड़ाना चाहिए ताकि इस देश की हर महिला हर लड़की को यह सुरक्षा महसूस हो कि हम जिस देश में रहते हैं वहां पर हमारे साथ अन्याय नहीं होगा ने तो दस साल उनके परिवार के चपल तूट जाएंगे चपल घट जाएंगे पर उन्हें दस सा काना पड़ता है कि इस लड़की कि साथ यह हुआ है इतने चांखु ब्रहुमों में प्त्थर में इतनी परिसर में उसे मारा गया है dressed, और उसके बाद, के नाते और एक मेंबर पार्लमेंट होने के नाते रिप्रेसेंट करने वाली होने के नाते दिल को बहुत बड़ी वेतना और बहुत बड़ा दुख हो रहा है आग